ओहो, बड़ा लेट हो गया, ट्रेन पकड़ने का टाइम हो गया, अभी तक तैयार नहीं हुआ, कपड़े तक नहीं रखे। हे भगवान, करेक्ट समय पर मुझे ट्रेन पकड़नी है। भगवान, हे भगवान, छे, पूजा करने के लिए भगवान की एक फोटो भी नहीं है। सब फिल्म स्टार और क्रिकेटर की फोटो लगी हुई है। जो जो सामान जहां रखा था वहीं पे पड़ा हुआ है। कुंवारों का घर ऐसा ही होता है। हाँ, मैं इतने टेंशन में हूं और वो बेफिक्र होकर पेपर पढ़ रहा है। माधव, माधव, पांच बज गया रे, ट्रेन का टाइम हो गया।
क्या हुआ? अभी तो पांच ही बजे हैं, ट्रेन का टाइम तो सात बजे का है ना, दो घंटे बाकी हैं, अभी तक तो दूध वाला भी नहीं आया।
क्यों रे, तुम्हारा दूध वाला लेट आएगा मतलब तमिलनाडु एक्सप्रेस लेट जाएगी क्या?
मेरा मतलब वो नहीं था, मैं कह रहा था अभी पांच ही बजे हैं, ट्रेन का टाइम सात बजे का है, अभी दो घंटे बाकी हैं। पापा अगर हम लंगड़ाते हुए भी जाएंगे तो हम ट्रेन पकड़ लेंगे। पापा आप इतने बेचैन क्यों हैं?
माधव, सवा पांच बज गए।
पांच बजे हैं तो सवा पांच बजेंगे ही, समय तो बढ़ता ही है, कभी कम हुआ है क्या?
यहाँ बैठकर छिक छिक करने से अच्छा है जाकर एक टैक्सी लेकर आ।
टैक्सी?
हाँ।
टैक्सी किस लिए? मेरा दोस्त दीनू कार लेकर आने वाला है, हम सब कार में जाएंगे। कार और टैक्सी में फर्क ही क्या है?
अ, <laughs> क्यों बेटा, कार और टैक्सी में कोई फर्क नहीं है, मैं नहीं जानता। क्या है कि कार हो तो उसमें बेफजूल पेट्रोल डालना पड़ता है, ज्यादा खर्च होता है। <laughs> टैक्सी है तो सिर्फ मीटर का पैसा देने से काम चल जाता है।
ये आप क्या बोल रहे हैं?
मैं कहीं नहीं पहुंचा। तेरा दोस्त दीनू बोला था कि कार लेकर आएगा, अभी तक नहीं आया। उसकी कार में क्या प्रॉब्लम है कौन जाने। इसलिए बोल रहा हूं जल्दी जाकर एक टैक्सी लेकर आ जा।
फिर अगर आपने टैक्सी का नाम लिया तो मुझे गुस्सा आ जाएगा। हम्म,
ए, टैक्सी के नाम से तो क्यों इतना चिढ़ता है?
आपको टैक्सी से इतना प्यार क्यों है? टैक्सी का रिश्ते मेरा चाचा लगता है। टैक्सी में जाएंगे तभी स्टेशन पहुंचेंगे, ऐसा मन में वहम पाल लिया है आपने।
Hi Madhav.
Hi Dinu.
Hi.
Sorry uncle, थोड़ा लेट हो गया। कहने के लिए तो चार कारें हैं लेकिन सब बेकार है। सुबह सुबह एक भी स्टार्ट नहीं हो रही थी।
ईंधन देखा?
देखा था अंकल कहीं लेट ना हो जाए इसलिए टैक्सी लेकर आया हूँ।
<laughs> माधव, तू कार कार करके तारीफों का पुल बांध रहा था, देख लिया दीनू भी टैक्सी ही लेकर आया है। <laughs> दीनू, तुम चाहे कुछ भी बोलो, कार कार होती है, टैक्सी टैक्सी होती है।
<laughs> क्या लॉजिक है अंकल। एक बात बताइए, माधव ने बोला था आपका कोलकाता से ट्रांसफर मद्रास कुछ दिन पहले हुआ है, इतनी जल्दी कहाँ की तैयारी है?
मद्रास में दस दिन काम कर लिए ना, बस इनका ट्रांसफर दिल्ली हो गया।
क्या बोला, दस दिन में ट्रांसफर?
अरे तुम क्या जानो, मेरे पापा ने दस दिन से ज्यादा किसी ब्रांच में काम ही नहीं किया।
कुछ समझा नहीं।
एक छोटी सी मिसाल देता हूँ।
हम्म, हाँ?
उड़ीसा के एक ब्रांच में काम कर रहे थे, नौ ही दिन काम किए थे कि दसवें दिन बिहार का ट्रांसफर ऑर्डर आ गया। ट्रांसफर ऑर्डर के मुताबिक जुलाई की 25 तारीख को इन्हें बिहार में ड्यूटी ज्वाइन करना था, इन्हें टिकट ही नहीं मिली।
हाँ
दो दिन लेट 27 तारीख को जब ऑफिस पहुंचे तो इनकी सीट पर कोई दूसरा बैठा था।
हाँ
फिर लेट, सर ये रहा आपका ट्रांसफर ऑर्डर, आपका तबादला फिर से दिल्ली कर दिया गया है। तो अटेंडेंस के हिसाब से उन्होंने दो दिन बिहार में काम किया है, लेकिन वो दोनों दिन ऑफिस में छुट्टी थी।
अरे बाप रे, मेरा तो सर चकरा रहा है।
अगर तुम्हारा ये हाल है तो पापा का सोच। आमतौर से हम जिस ब्रांच में काम करते हैं तनख्वाह वहीं से पाते हैं, मगर मेरे पापा हैं कि नागपुर ब्रांच में काम करते हैं और तनख्वाह कानपुर ब्रांच से कलेक्ट करते हैं।
ठीक कहा।
<laughs> जब देखो तब दौड़ाते ही रहते हैं, जहां मन किया वहां भेज देते हैं।
तुम्हारी बातों से लगता है तुम्हारे पापा ने इंडिया के सभी स्टेट में हाजिरी लगा दी है।
अरे क्या बात करते हो, मेरे पापा ने ऐसी जगहों पर भी काम किया जो इंडिया के मैप में ही नहीं है।
माधव, फालतू बकबक मत करो, ट्रेन का टाइम हो गया, जल्दी जाकर मेरा लगेज लेकर आओ।
दर बदर भटकने के लिए लगे ले जाते हैं।
अंकल, क्यों अंकल बिना वजह लगेज उठाकर परेशान होते हैं? जैसे भी हो आपके पहुंचते ही चार पांच दिन के अंदर वहां से कहीं और ट्रांसफर कर देंगे। एक काम कीजिए, सीधे दिल्ली जाइए, वहां से जहां ट्रांसफर कर रहे हैं वहां का पता हमें फोन पर बता दीजिए। आपका लगेज पार्सल करके सीधे वहां पहुंचा देंगे। दिल्ली से आपको वहां पहुंचने में और लगेज को यहाँ से वहां पहुंचने में उतना ही समय लगेगा।
<laughs> बड़े सियाने हो, वो सब छोड़ो। माधव के बारे में सोचते ही परेशान हो जाता हूँ। माधव की माँ नहीं है और मैं हूं कि मेरा इधर उधर ट्रांसफर होता रहता है, इसलिए माधव को माँ बाप की कमी का एहसास ना हो, इसका तुम्हें ही ख्याल रखना होगा।
आप किसी बात की चिंता ना कीजिए, आप धीरे से काम पर जाइए।
हाँ ठीक है।
आपके वापस आने तक मैं माधव की शादी भी करवा चुका हूँगा।
हम्म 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 ए, ए, मैं जो बोला वो असली बाप बनने के लिए नहीं, एक दोस्त का फर्ज निभाने के लिए कहा। उसके लिए असली बाप बनने की कोशिश मत करना, समझा? वो सब छोड़, माधव की पढ़ाई कैसे चल रही है?
Very poor.
मैंने भी गौर किया है, पिछली बार एक सब्जेक्ट में सौ में से बीस मार्क्स लिया था।
बोलूंगा तो आश्चर्य करेंगे, उसी सब्जेक्ट में मुझे अस्सी मार्क्स मिले, वो भी कैसे?
क्या है वो?
माधव के पेपर से कॉपी करके।
व्हाट? माधव की कॉपी करके तुमने अस्सी मार्क्स ले लिए? माधव कम here.
बोलिए पापा।
पिछली बार एक सब्जेक्ट में तुमने सौ में से सिर्फ बीस मार्क्स लिए थे और तुम्हारे पेपर की कॉपी करके दीनू ने अस्सी मार्क्स ले लिए, ये कैसे मुमकिन है?
हाँ, दीनू ने मेरे पेपर की कॉपी करके अस्सी मार्क्स लिए और मैंने अपने आगे वाले की कॉपी की तो मुझे सिर्फ बीस ही मार्क्स मिले।
वही तो पूछ रहा हूं, जो तुम्हें बीस मार्क्स मिले उतने ही दीनू को मिलने चाहिए थे, नहीं तो दीनू के अस्सी मार्क्स तुम्हें मिलने चाहिए थे। तुम दोनों ने आखिर एक ही लड़की की कॉपी की थी ना?
समझने की कोशिश करो पापा, दीनू बीएससी केमिस्ट्री, मैं बीएससी फिजिक्स।
हम्म हम्म।
मेरे आगे वाले लड़का बीएससी केमिस्ट्री दीनू के बैच का।
छह, मैं तो समझता था कि मेरे बेटे को ठीक से पढ़ना नहीं आता, पर तू कॉपी भी नहीं कर सकता।
क्या पिताजी, सामने बैठा हुआ लड़का फिजिक्स है या केमिस्ट्री है, मैं कैसे जानता? हॉल से बाहर आकर ही मुझे पता चला और तब कुछ नहीं हो सकता था।
अब अरे कॉपी करने वाले एक लड़के को वो क्या कॉपी कर रहा है, फिजिक्स या केमिस्ट्री, इतना भी नहीं जानता।
आप फिर से वही गलती कर रहे हैं। उस दिन हॉल में चालीस लड़के बैठे थे, बीस लड़के फिजिक्स और बीस लड़के केमिस्ट्री के, एक को छोड़कर दूसरा फेल था। अब आप समझ लीजिए।
माधव, मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा है और मैं समझने की स्थिति में भी नहीं हूं।
हाँ
ट्रेन का भी टाइम हो गया है।
ठीक है, हम्म,
माधव, कल रात की बात याद है ना? उसे भूले बगैर कर देना।
वाह, मैं तो समझा था कि आप भूल गए होंगे। पूरा कर देता हूं, अभी आप जाइए।
हाँ रे, अभी हाँ करोगे लेकिन नहीं करोगे। तुम पूरा करोगे उसका क्या प्रूफ है?
करने के बाद अपनी फोटो भेज दूंगा, आप तो जाओ।
अरे बाप और बेटे के बीच बाल नोचने तक की ऐसी क्या नौबत आ गई?
बाल नोचने की बात नहीं, बाल कटवाने की बात है। ये जुल्फे इनको पसंद नहीं है, कटवाने के लिए बोल रहे हैं, बस इतना ही।
क्यों अंकल इतनी सी बात के लिए माथापच्ची कर रहे हैं?
हाँ।
आफ्टर ऑल बाल कटवाने की बात है ना, छोटी सी बात का बतंगड़ मत बनाइए।
बेवकूफी की बात मत करो दीनू। शरीफ घर के लड़के अपने माधव जैसे दिखते हैं क्या? सुनो, नुक्कड़ पर जो जगन्नाथ रहता है उसके बेटों को देखा है? <laughs> इतनी खूबसूरती से मलमल जैसा शेविंग करके बालों को अच्छी तरह संवार के रहते, देखने में कितने शरीफ दिखते।
पापा, आपने जिन दोनों को देखा है वो जगन्नाथ के बेटे नहीं है, बेटियां हैं।
बेटियां?
जगन्नाथ जी के कोई बेटा ही नहीं है।
क्या बोल रहा है तू? देखने में तो बिल्कुल लड़कों जैसा दिखती है, मुझे तो कुछ भी फर्क नजर नहीं आता।
आपकी उम्र को फर्क नजर नहीं आएगा। <laughs> जरा गौर से देखिए तो कम से कम छह फर्क नजर आएंगे।
आई?
हाँ।